Hi eleventies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस हम अपने statistic का Chapter 2 कर रहे थे, जो कि थ्योरी कंसेप्ट चल रहा है अभी पूरा statistic का। लेकिन पता करना ज़रूरी है गाइस, जानना ज़रूरी है statistic को, क्योंकि 1 मार्क के क्वेश्चंस आने हैं तो हमें नहीं पता कि प्रैक्टिकल आएगा या थ्योरी, तो हम थ्योरी को बिल्कुल भी छोड़ नहीं सकते। सो गाइस इस चैप्टर में जो कि Chapter 2 है, statistic के हम फंक्शंस पढ़ने वाले हैं, यानी कि statistic क्या काम करता है, आखिर statistic की हमें क्यों ज़रूरत पड़ती है। सो गाइस सबसे पहला statistic में हम क्या पढ़ते हैं, ग्राफ्स वगैरह पढ़ते हैं, पाई डायग्राम बनाते हैं, बार डायग्राम बनाते हैं, मीन मीडियन मोड पढ़ते हैं, राइट। सो statistic की वजह से ही हमारा जो डेटा है वो सिंप्लीफाई हो पाता है। ये सिंप्लीफाई करता है किसे, हमारे कॉम्प्लेक्स डेटा को। यानी कि अगर हमें अपने देश की महंगाई देखनी है तो आप एक ग्राफ से बहुत ईजिली समझ सकते हो, जबकि अगर आपके सामने लिखा हो कि कितने दाम बढ़ रहे हैं, कितने, आप नहीं इतना समझ पाओगे। लेकिन एक जब ग्राफ सामने आ जाता है कि महंगाई दर पहले इतनी थी और अब इतनी चली गई है, जस्ट रेट डबल हो रहे हैं, तो यानी कि ये हमारे डेटा को बहुत ही सिंप्लीफाई कर देता है। सेकेंड चीज़, प्रेजेंट करता है फैक्ट को इन अ डेफिनेट फॉर्म, यानी कि आपका डेटा कितना ही बड़ा था, देश का डेटा कितना ही बड़ा होता है, लेकिन ये डेफिनेट एक फॉर्म दिखा देता है। लाइक महंगाई दर बढ़ी 50% से, ये एक एग्जाम्पल दे रही हूँ, तो महंगाई दर बढ़ी 50% से, तो गाइस ये क्या कर रहा है, हमारे को एक पर्टिकुलर फिगर दे देता है, एक डेफिनेट फॉर्म दे देता है, जिससे हमें चीज़ों को समझना आसान हो जाता है। Third, to make a comparison of a fact. Statistics की वजह से ही हम अपने डेटा को कंपेयर कर पाते हैं पिछले साल के डेटा को इस साल के डेटा से, तो ये statistic ही है जो चीज़ों को कंपैरिजन को ईजी बनाता है। Fourth guys, facilitate planning and policy formulation, यानी कि अगर हम सरकार के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, देश के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, तो ये स्टैट्स का डेटा जब उन लोगों के पास आता है तो वो पॉलिसी बनाते हैं। अगर एजुकेशन का डेटा गाइस आता है तो वो एजुकेशन की पॉलिसी बनाते हैं, इन्फ्लेशन का डेटा आता है तो इन्फ्लेशन पॉलिसी बनती है। सो, तभी बन पाती है जब उनके सामने एक फिगर आती है, उनके सामने ग्राफ्स आते हैं कि भाई ये ये चेंजेस आ रहे हैं। अगर हम उनको पूरा एक फाइल दे देंगे तो उन्हें कुछ समझ नहीं आएगा कि क्या पॉलिसी बनानी है, क्या चेंजेस आए। लेकिन स्टैट्स हमारे डेटा को इतना इजी बना देता है, एक पर्टिकुलर फिगर दे देता है, जिससे हमारे लिए पॉलिसीज बनाना, उसे समझना बहुत आसान हो जाता है। इसके बाद गाइस हेल्प इन फॉरकास्टिंग। अब हम देख के फॉरकास्ट कर सकते हैं। क्या फॉरकास्ट कर सकते हैं, आने वाले समय में क्या चेंजेस आएंगे। यानी कि अगर 2010 का डेटा है, 12 का है, 16 का है, 14 का है, तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि 2018, 20, 22 में क्या चेंजेस आने वाले हैं। हालांकि इस समय पर सारी चीज़ें गड़बड़ा रखी है कोविड के चक्कर में, बट स्टिल हमारे पास जब डाटा होता है गाइस स्टैट्स का, तो हम उसे फोरकास्ट कर पाते हैं, आगे की चीज़ों को उससे जज कर पाते हैं, राइट। इसके बाद formulating and testing hypothesis. So guys हम अपने डेटा को अगर टेस्ट करना है तो इसके बेसिस पर टेस्ट कर सकते हैं कि कितने का चेंजेस आया, क्या चेंजेस सही हैं या नहीं सही। अब उसके बाद एनलार्ज करता है इंडिविजुअल नॉलेज एंड एक्सपीरियंस को, यानी कि ये स्टैट्स के डेटा की वजह से जब हम उसे पढ़ते हैं हमें बुद्धि ज्ञान का आशीर्वाद प्राप्त हो जाता है। अरे देश की पॉपुलेशन इतनी तेज़ी से बढ़ रही है, देश में महंगाई इतनी बढ़ रही है, गरीबी इतनी बढ़ रही है, बेरोजगारी इतनी बढ़ रही है, हमें एजुकेशन मिल जाती है, हमें एक्सपीरियंस मिल जाता है, नॉलेज। सो मजाक था, लेकिन गाइस ये डेटा की वजह से स्टैट्स हमारे डेटा को इतना सिंप्लीफाई करते हैं, हमें नॉलेज प्रोवाइड करता है कि कैसे चीज़ों को एक प्रिसाइज फॉर्म में दिखाया जाता है, तो हम लोगों की नॉलेज एंड एक्सपीरियंस हमें गेन होता है इंफॉर्मेशन से, राइट। सो गाइज ये बहुत छोटा सा टॉपिक था लेकिन आपको पता होना ज़रूरी है। सो, अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करना गाइज, और येस आप अपने डाउट मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। इंस्टाग्राम आईडी है tabita massey. Thank you.